हेलो स्टूडेंट्स, मैं अमित कुमार आज आपको Vidya Prakashan Mandir Ltd की तरफ से जो चैनल बनाया गया है उसमें हम Unit-6 स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है सांख्यिकी तथा प्रायिकता, statistics एंड प्रोबेबिलिटी। चलिए बच्चों, आज हम स्टार्ट करते हैं सांख्यिकी। हेलो बच्चों, आज हम स्टार्ट करते हैं सांख्यिकी statistics. देखिए बच्चों, आपने सांख्यिकी सिक्स सेवन एट्थ में पढ़ रखी है। सांख्यिकी का मतलब है कि जो अव्यवस्थित आंकड़े हैं उनको व्यवस्थित करना, और सांख्यिकी जो है गणनाओं का विज्ञान है। जो हम कैलकुलेशन करते हैं, जो हम गणनाएं करते हैं उसका जो विज्ञान है उसे हम सांख्यिकी कहते हैं, और जो आंकड़े होते हैं उन्हें एक व्यवस्थित क्रम में हम स्थापित करते हैं। तो इसके अंदर जो हमारे कोर्स में है उसमें हमें आलेख के द्वारा आलेख निरूपण है। आलेख निरूपण में आपके कोर्स में दंड आलेख यानी बार ग्राफ, आयत चित्र यानी हिस्टोग्राम, और बारंबारता बहुभुज फ्रीक्वेंसी पॉलीगन। ये बच्चों इस समय आपके कोर्स में है। तो आज हम इन्हीं पर आधारित जो क्वेश्चंस हैं उन्हें सोल्व करेंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1। इसने लिखा है कि एक राज्य में जो विधानसभा के चुनाव हुए उसमें विभिन्न राजनीतिक पार्टियों द्वारा जीती गई सीटों के परिणाम नीचे दिए गए हैं। राजनीतिक पार्टियों के नाम दिए गए हैं और जीती गई सीटों की संख्या दी गई है। और ये लिखा कि मतदान के परिणामों को निरूपित करने वाला एक दंड आलेख खींचिए। तो दंड आलेख हमें खींचना है, तो कैसे खींचेंगे? सबसे पहले बच्चों देखो, जैसे हमारे पास दो एक्सिस होती है, एक एक्स एक्सिस दूसरी वाई एक्सिस, और ये जहां दोनों इंटरसेक्ट करती हैं वहां ओरिजिन हो जाता है। एक्स अक्ष को जो क्षैतिज रेखा है और वाई अक्ष को ऊर्ध्वाधर रेखा यानी वर्टिकल लाइन। ये हॉरिजॉन्टल लाइन है और ये आपकी वर्टिकल लाइन है। तो सबसे पहले इस तरीके से हम ड्रा करेंगे।
अब आप ये देख रहे हैं कि पार्टी हमारे पास one two three four five six, six parties हैं और जो मिनिमम नंबर ऑफ सीट्स हैं वो टेन है और मैक्सिमम नंबर ऑफ सीट है सेवेंटी फाइव। तो आप इसमें देखेंगे कि हमें मैक्सिमम सीट दिखानी है तो इसमें हम टेन टेन का डिफरेंस लेंगे, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty. अब देखिए बच्चों, इसमें जो ग्राफ पेपर आपका आता है उसमें एक बॉक्स होता है वन सेंटीमीटर का, ये ये वन सेंटीमीटर लेंथ और वन सेंटीमीटर इसकी ब्रेथ होती है। तो जितने भी हमें बार ग्राफ बनाने हैं, दंड आरेख बनाने हैं, उन सबकी मोटाइयाँ समान होंगी, यानी उनकी ब्रेथ सेम होगी, लेकिन हाइट डिपेंड करेगी नंबर ऑफ सीट्स पर। तो अगर हम पहले राजनीतिक पार्टी ए के लिए लिखते हैं तो जितना डिस्टेंस यहाँ छोड़ देंगे उतना ही हर ग्राफ के बीच में डिस्टेंस छोड़ देंगे। अगर मान लीजिए हमने एक ब्लॉक छोड़ दिया है तो हम देख रहे हैं कि पहली जो सीट है वो सेवेंटी फाइव है, नंबर ऑफ सीट्स है सेवेंटी फाइव, तो हम सेवेंटी फाइव तक एक हाइट तक ये ग्राफ बना देंगे, ये बन जाएगा आपका बार ग्राफ सेवेंटी फाइव तक। दूसरा बी सीट है, तो जो बी पार्टी है राजनीतिक पार्टी, उसकी सीट है फिफ्टी फाइव, तो जितना डिफरेंस यहाँ है उतना डिफरेंस छोड़ देंगे और फिर फिफ्टी फाइव पर सेम ब्रेथ का ये दंड बना देंगे। तो यहाँ आपकी राजनीतिक पार्टी ए हो जाएगी, ये बी पार्टी हो जाएगी। तो यहाँ आप देख रहे हैं सेवेंटी फाइव है नंबर ऑफ सीट्स, इसमें नंबर ऑफ सीट्स आपकी फिफ्टी फाइव है, थोड़ा कम कर लें तो ये आपकी फिफ्टी फाइव हो गई। थर्ड पर थर्टी सेवन है, तो थर्टी सेवन जाएगी, थर्टी से ज़्यादा है, फोर्टी से थोड़ा कम है, तो फोर्टी से थोड़ा कम ले लें। तो आप देखें सबकी जो ब्रेथ है सेम होगी। तो ये सी पार्टी आपकी इसकी थर्टी सेवन सीट्स हैं, डी पार्टी के ट्वेंटी नाइन, तो थर्टी के बिल्कुल नियरेस्ट, ये आपकी डी पार्टी हो गई ट्वेंटी नाइन। ई पर टेन है और एफ पर थर्टी सेवन है। इसको थोड़ा थोड़ा एक्सटेंड कर लेंगे।
अब आप देखिए इसमें ई पर है टेन, तो टेन आपकी फर्स्ट नंबर पर है, जीरो टू टेन, और एफ पर है आपकी थर्टी सेवन। थर्टी सेवन फिर आपको देखना पड़ेगा, थर्टी सेवन दूसरी बार आ गया, तो जैसे सी पर थी इतनी ही एफ पर है, तो सी और एफ को इक्वल कर देंगे बिल्कुल। तो आप ये देखेंगे कि इनके बीच में जो डिफरेंस है ये ये सब में इक्वल होना चाहिए जो बचा हुआ है ये, और जो इनकी ब्रेथ है बार की वो सब में सेम होनी चाहिए ये वाली। अब यहाँ आप नीचे लिख सकते हैं कि राजनीतिक पार्टी, या इसके ऊपर लिख सकते हैं ऐसे, तो पार्टी के नाम ऊपर लिख सकते हैं ए बी सी डी, चाहे यहाँ लिख सकते हैं ऐसे ए, ये B party, C D E F. जब आप ऐसे लिख देते हैं तो फिर इसके ऊपर मत लिखें, तो ये आपकी होगी राजनीतिक पार्टियां A B C D E F. और ये तो नया सीट जीती गई सीटें कि कितनी सीट जीती हैं। तो अब इसमें देखिए पूछा है कि मतदान के परिणामों को निरूपित करने वाला एक दंडालेख खींचिए। तो ये आपका दंडालेख है। इसमें आप देख सकते हैं कि वाई अक्ष पर एक मात्रक या एक इकाई, हमने बताया था ना ब्लॉक है जैसे बनाया था कि वन ब्लॉक टू थ्री फोर, तो ये एक एक मात्रक में हमने दस सीट ली है, एक मात्रक बराबर दस सीटें। तो वाई अक्ष पर नंबर ऑफ सीट्स हैं और एक मात्रक में दस दस सीटें हैं। तो आपने देखा कि इसके अंदर मैक्सिमम सेवेंटी फाइव और मिनिमम टेन, तो सबसे छोटा ई पर है और सबसे बड़ा ए पर है। ये पूछा है किस राजनीतिक पार्टी ने अधिकतम सीटें जीती, तो जिसका बार ग्राफ ज़्यादा लेंथ का होगा उस पार्टी ने सबसे अधिक सीटें जीती। उपरोक्त आलेख से स्पष्ट है कि पार्टी ए ने सबसे अधिक सीटें जीती, क्योंकि जो बार ग्राफ है इसकी लंबाई सबसे अधिक है। ए पार्टी का जो बार ग्राफ है इसकी लेंथ सबसे ज़्यादा है, तो इसका मतलब सबसे ज़्यादा सीटें किसने जीती है? पार्टी ए ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए लिखा कि नीचे की सारणी में 400 यानी 400 न्यून लैंपों के जीवन काल दिए गए हैं। एक आयत चित्र की सहायता से दी गई सूचना को निरूपित कीजिए और फिर ये बता रहा है कितने लैंपों के जीवन काल 700 घंटों से अधिक हैं, यानी यहाँ से यहाँ तक 700 घंटों से अधिक के हैं। तो सिस्टम वही बनाना है आपको, दो लाइन ड्रा करनी है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। ठीक है, जीवन काल घंटों में है और लैंपों की संख्या दी गई है साथ में, तो नीचे लिखेंगे जीवन काल ये घंटों में है और इधर लैंपों की संख्या, लैंपों की संख्या, नंबर ऑफ लैंप्स कितने हैं ये बता दिए। अब आप ये देख रहे हैं कि इसमें सबसे जो पहले दिया गया है वर्ग, ये दिया है three hundred to four hundred और लास्ट में नाइन हंड्रेड टू वन थाउजेंड। तो बच्चों इसमें सबसे पहले एक चीज़ ध्यान रखनी है कि सबके अंदर जो डिफरेंस है वो सेम है। देखो three hundred, four hundred, five, six, seven, eight, nine, इधर भी वन हंड्रेड का डिफरेंस है और इधर भी वन हंड्रेड का डिफरेंस है। तो इनके अंदर जो डिफरेंस दिया गया है वो हंड्रेड का है, तो सबके अंदर हंड्रेड का डिफरेंस दिया गया है। और जो स्टार्टिंग है वो थ्री हंड्रेड से है और लास्ट में वन थाउजेंड तक है। तो हम ये देख रहे हैं कि अगर हंड्रेड का डिफरेंस है तो अगर हमारे पास होता जीरो टू हंड्रेड, हमने लिखा यहाँ से स्टार्टिंग है क्योंकि जहाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं वहाँ ओरिजिन है जीरो है, तो हंड्रेड फिर टू हंड्रेड फिर थ्री हंड्रेड, तो यहाँ तक के हमारे पास कोई भी लैम्प नहीं है। फिर थ्री हंड्रेड के बाद फोर हंड्रेड तक है, फिर फोर से फाइव हंड्रेड के बीच में है, फिर इस प्रकार क्वेश्चंस में दिए गए हैं। तो हमें देख रहे हैं कि यहाँ से यहाँ तक कोई भी चीज़ हमारे पास नहीं है। तो इसको अगर शो करते हैं तो आया चित्र इससे बाद में बनेगा और फिर थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड के बीच में बनेगा यहाँ से, फिर फोर हंड्रेड से फाइव हंड्रेड के बीच में बनेगा इस तरीके से। तो जैसे बार ग्राफ बनाए थे, बार ग्राफ का आपस में अटैचमेंट हिस्टोग्राम कहलाता है, यानी आयचित्र कहलाता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से जिगजैग बना देते हैं। तो इसको चाहे तो ऐसे कट कर दें या इसके अंदर इस तरह की लाइन बना दें। जब इस तरह की लाइन बना दी हमने तो हम देखते हैं कि यहाँ से zero, hundred, two hundred, three hundred, तो यहाँ तक हम थ्री हंड्रेड इकट्ठा कंप्लीट हो जाता है। और हमने देखा लैंपों की संख्या मिनिमम कितनी है, फोर्टीन, और मैक्सिमम इसके अंदर एट्टी सिक्स। तो टेन का डिफरेंस ले लें, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty और नाइन्टी। तो बच्चों हमने देखा कि जब नाइन्टी तक हम पहुंच गए तो एट्टी सिक्स नाइन्टी से बिलो है। अब हम देख रहे हैं कि भाई जब ये जिगजैग कंडीशन बना दी तो फर्स्ट ब्लॉक पर ही, इसका मतलब क्या है कि यहाँ तक थ्री हंड्रेड आ चुका है, इसका हमें यूज नहीं करना था, इससे लेस सब आ चुके हैं, तो यहाँ लिख देंगे थ्री हंड्रेड। फिर सेम डिफरेंस पर फोर हंड्रेड, फाइव, फिर सिक्स हंड्रेड, सेवन, एट, नाइन और वन थाउजेंड। तो आपने देखा कि जो फाइनल लिमिट है वो वन थाउजेंड तक है, और जो फर्स्ट लैंपों की संख्या दिया फोर्टीन है, तो यहाँ आप लिख लेंगे एक कंडीशन, मान लेते हैं कि वाई अक्ष पर एक मात्रक बराबर दस लैंप और एक्स अक्ष पर एक मात्रक बराबर सौ घंटे, क्योंकि बच्चों सौ सौ घंटे का अंतर है, तो ये मान के चलते हैं। जब इसको मान लेते हैं तो अब आप ये देखते हैं कि जो फर्स्ट कंडीशन है, फर्स्ट कंडीशन पर लिखा है इसने 300 से 400 के बीच में चौदह लैंप है, तो चौदह लैंप दस और बीस के बीच में देखेंगे और तीन सौ चार सौ के ऊपर चले जाएंगे ऐसे। तो यहाँ फोर्टीन आ गया, और जब चार सौ तक खत्म हो गया, फिर चार सौ से पाँच सौ के बीच में फिफ्टी सिक्स है, तो fifty six more than fifty but less than sixty, तो फोर हंड्रेड टू फाइव हंड्रेड ये फिफ्टी सिक्स हो गया, five hundred to six hundred sixty हो गए, six hundred to seven hundred eighty six, तो इसी को एट्टी से वो चले जाएंगे एट्टी सिक्स। बच्चों ध्यान रखना इन सब की ब्रेथ सेम होनी चाहिए, एक एक ब्लॉक लेके चलेंगे। फिर seven to eight hundred seventy four है, तो सेवेंटी से ज़्यादा एट्टी से कम में, तो सेवेंटी फोर यहाँ जाएगा आपका। Eight hundred to nine hundred sixty two, तो सिक्सटी से वो चलें, सिक्सटी और प्लस टू, और लास्ट में nine hundred to one thousand forty eight, तो फिफ्टी से थोड़ा सा नीचे चलेंगे। तो इसे कहते हैं बच्चों आपका हिस्टोग्राम यानी आयत चित्र। ये आपके बन गए आयत चित्र, ये आपस में जुड़े होते हैं, ध्यान रखना। अब ये पूछा है कि कितने लैंपों के जीवन काल सात सौ घंटों से अधिक है। तो सेकंड पार्ट का आंसर निकालने के लिए सात सौ कहाँ लिखा है यहाँ, तो यहाँ से अधिक अधिक चलना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो सात सौ से इसमें कितने सेवेंटी फोर थे ये, फिर सिक्सटी टू थे आपके, और लास्ट में थे फोर्टी एट। तो पूछा कि सात सौ से अधिक जिनका जीवन काल हो उन लैंपों की संख्या ज्ञात करनी है। सात सौ घंटों से अधिक जीवन काल वाले लैंपों की संख्या।
अभी जो नंबर हमने बताया आपको, देखिए लिखे हैं seventy four plus sixty two, seventy four plus sixty two plus forty eight, ये नंबर ऐड हो जाएंगे। इनका नंबर है seven hundred to eight hundred, eight hundred to nine hundred और नाइन हंड्रेड टू वन थाउजेंड। यानी कि इसके अंदर कोई सा भी लैंप सात सौ घंटे से कम जीवन काल नहीं रखता। तो इसने पूछा कि सात सौ घंटे से अधिक वाले जीवन काल वाले लैंपों की संख्या, तो बच्चों इन्हें जोड़ देंगे। तो टोटल करने के बाद आठ दो दस छः चौदह एक पाँच छः ग्यारह सात अठारह, एक सौ चौरासी लैंप आ जाएंगे। तो एक सौ चौरासी लैंप ऐसे हैं जिनका जीवन काल सात सौ घंटों से अधिक है। तो इस प्रकार हम इनका आयत बना देते हैं और आयत बनाने के बाद जो भी चीज़ पूछी जाए, इसमें यही पूछ सकता है कि किस जीवन काल में लैंपों की संख्या सबसे अधिक है। तो हम देख रहे हैं कि जो छह सौ से सात सौ का जीवन काल है इसके लैंपों की संख्या सबसे अधिक है क्योंकि इसकी हाइट सबसे ज़्यादा है। यहाँ भी आप देख सकते हो छियासी है। अगर ये तालिका हमारे पास ना हो, केवल ग्राफ हो, तो ग्राफ से हम बता सकते हैं जिस ग्राफ की लंबाई ज़्यादा होगी उस लैंपों की संख्या सबसे अधिक होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसे लिखा कि एक नगर के श्रमिकों के घर के खर्च का बंटन निम्न प्रकार है, यानी खर्च जो दिया है रुपए में है सौ रुपये से डेढ़ सौ रुपये तक मजदूर है पच्चीस और डेढ़ सौ दो सौ तक मजदूर है चालीस। इस तरीके से लास्ट में लिखा चार सौ पचास से पाँच सौ रुपये तक का जो खर्च करने वाले परिवार हैं उन मजदूरों की संख्या है आठ। तो ये कह रहा है इन आंकड़ों के लिए आयचित्र बनाइए और उसकी सहायता से बारंबारता बहुभुज बनाइए। देखिए आयचित्र तो बिल्कुल ऐसी बनाना है जैसे आपने अभी बनाया है, और फिर उसकी सहायता से बारंबारता बहुभुज भी बनाना है। देखिए सबसे पहले देखो मजदूर कम से कम कितने हैं आठ और अधिक से अधिक कितने हैं चालीस। तो बच्चों इसमें हम पाँच पाँच का अंतर ले सकते हैं, पाँच है चालीस, तो पाँच का अंतर ले लें आराम से। एक जो मात्रक है एक ब्लॉक है पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस पैंतीस चालीस, चालीस से ऊपर नहीं है। और जहाँ जो खर्च दिया गया है वो सौ से लेकर पाँच सौ तक है।
तो कम से कम सौ है और अधिक से अधिक पाँच सौ है। लेकिन इन सबके वर्गों में कितने का अंतर चल रहा है? पचास का। यहाँ से यहाँ तक पचास पचास, सब में पचास का अंतर है। तो हम नीचे भी पचास का ही अंतर लेंगे। तो यहाँ हम कर सकते हैं कि पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, तीन सौ पचास, चार सौ, चार सौ पचास और ये पाँच सौ। आगे चले जाए पाँच सौ पचास। तो हम देख रहे हैं जो पहली कंडीशन हमारी दी गई है, तो जो हमें दी गई थी कंडीशन, तो अब हमने कहा कि इसमें जो पचास का अंतर था वो हमने हटा दिया। तो इसके बाद ये जो अंतर चल रहा था इसमें सौ से एक सौ पचास और यहाँ मजदूरी संख्या आपके पच्चीस, तो पच्चीस जब लेनी है हमें तो देखिए इसमें पच्चीस कहाँ आएगा, यहाँ पर, और सौ से एक सौ पचास, सौ से एक सौ पचास, ये सौ और ये आपका एक सौ पचास, ये आपने पच्चीस तक का मजदूरों की संख्या बता दी। फिर आपने कहा कि एक सौ पचास से दो सौ तक चालीस है, तो इसी को आगे तक बढ़ा दिया। फिर चालीस के बाद थर्टी थ्री। अब देखना जो छोटे छोटे टू ब्लॉक्स हैं वो रिप्रेजेंट करेंगे वन मजदूर को, क्योंकि यहाँ तक दस ब्लॉक है छोटे छोटे जो मिलीमीटर के खाने हैं, तो दो छोटे खानों पर एक मजदूर है, तो पांच खानों, पांच मजदूरों पर दस खाने हो जाएंगे। तो अब आप कह रहे हैं कि जी हमें चाहिए थर्टी थ्री, तो थर्टी आपके पास यहाँ है, तो थ्री के लिए सिक्स खाने और चले जाएं, तो हाफ से थोड़े से ऊपर पहुँच जाएं, तो ये आपका आ गया थर्टी थ्री। थर्टी थ्री के बाद ट्वेंटी एट, तो ऐसी ट्वेंटी फाइव, दो खाने बाद ट्वेंटी सिक्स, दो खानों बाद twenty seven, twenty eight. Next thirty, thirty आपको एग्जैक्ट मिल जाएगा। फिर ट्वेंटी टू, तो ट्वेंटी के बाद दो खानों पर ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू, फिर सिक्सटीन, फिफ्टीन के बाद दो खानों पर चले जाएं सिक्सटीन, और लास्ट में बच्चों आठ है, तो पाँच, पाँच के बाद दो खानों पर छः, फिर सात, फिर आठ। जब आप यह काम कर लें, ये आयत बना लें, तो इसने लिखा कि आयत चित्र की सहायता से बारंबारता बहुभुज का निर्माण कीजिए या बारंबारता बहुभुज बनाइए। तो आयत आपने बना लिया, तो अब इसमें काम क्या करना है कि जहां जहां आयत बना है वहां आप इसका मध्य बिंदु नोट कर लें।
अगर आपको पता है कि ये बॉक्स इतना बड़ा है ब्रेथ में, तो आप इसके टॉप पर हाफ पार्ट कर लें कि आधा पार्ट इधर आधा पार्ट इधर, तो पॉइंट मार्क कर लें जस्ट हाफ पर। तो आपने देखा कि इनका मिड पॉइंट निकाल लिया, क्योंकि टेन स्मॉल ब्लॉक्स हैं तो फाइव ब्लॉक पर आपने पॉइंट मार्क कर दिया, तो ये इसका जस्ट हाफ हो गया। अब पहले इन पॉइंटों को आपस में ज्वाइन कर लें और इसको जितना या तो अंदर से स्टार्ट करें और अंदर ही एंड करें, या फाइव ब्लॉक्स बाहर ले जाएं, इसको भी फाइव ब्लॉक्स बाहर ले जाएं। तो अब आप यहाँ ए लिख दें, यहाँ बी लिख दें, तो सबसे पहले ए को बी से मिला दें, स्केल रखकर, ऐसे नहीं डिजाइन, ए को बी से मिला दें क्योंकि ये बारंबारता बहुभुज है, फिर बी को सी से मिला दें, फिर सी को डी से मिला दें, डी को ई से मिला दें, ज्वाइन करना है सब ऐसी। अब ये ऊपर जा रहा है कोई बात नहीं, ई को एफ से ज्वाइन कर दें, एफ को जी से, जी को एच से और एच को आई से, और ये जे हो गया हमारा। तो अगर हम इस ब्लैक लाइन को हटा दें तो जो ब्लैक लाइंस हैं इनको हटाने के बाद हमारे पास एक फिगर आ जाती है इस तरीके से, इस तरीके कुछ भी तरीके से हो सकती है वो। तो ये जो कंडीशन आ रही है ये बिल्कुल जमीन पर पहुंच जाए, यानी बेस लाइन पर पहुंच जाए, इधर भी एंड पर बेस लाइन पर आ जाए, तो ये कहलाती है बारंबारता बहुभुज, यानी फ्रीक्वेंसी पॉलीगन। तो आपने फ्रीक्वेंसी पॉलीगन बनाना देख लिया। अब ये कहता है कि आयत की चित्र की सहायता से बनवाया इस बार, तो अब ये आपने आयत चित्र की सहायता से बनाया है, और कभी कभी कहता है केवल बारंबारता बहुभुज बनाइए, तो उसमें आपको आयत नहीं बनाना। जब आयत नहीं बनाना तो उसमें आप क्या करते हैं कि जो ये बॉक्स है इसके सेंटर पॉइंट लगा लेते हैं, इसके जस्ट हाफ पर केवल पॉइंट मार्क करते हैं, फिर पॉइंटों को पॉइंट से ही ज्वाइन करते हैं इस तरीके से। तो वहां हम आयत को भूल जाते हैं। इसने पूछा था इसमें आयत ही बनाना था और बारंबारता बहुभुज बनाना था, इसलिए हमने पहले आयत बनाया, फिर आयत की सहायता से बारंबारता बहुभुज बनाया। तो बच्चों अगर एग्जाम में आपको केवल बारंबारता बहुभुज बनाने के लिए आ जाए और आपको ये नहीं पता कैसा बनाना, तो पहले ऐसी बना लें आयत की सहायता से, और फिर जितनी भी ब्लैक लाइन्स हैं इन सबको रब कर दें, तो जो रेड कलर की फिगर बनी है ये आपकी बन जाएगी बारंबारता बहुभुज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए इस क्वेश्चन में क्या लिखा है इसने कि दो सेक्शन है, सेक्शन ए और सेक्शन बी, दोनों के अंक समान है। देखिए zero to ten, zero to ten, तो क्लास इंटरवल दोनों सेम है, लेकिन जो फ्रीक्वेंसी है वो डिफरेंट है, यहाँ थ्री है या फाइव है। इसका मतलब क्या है कि इस सेक्शन ए में जीरो से दस नंबर लाने वाले छात्रों की संख्या कुल तीन है। ये छात्र ऐसे हैं जिनके नंबर जीरो भी हो सकते हैं और दस तक हो सकते हैं, दस नहीं है दस तक, zero to ten, ten to twenty जिसके टेन होगा यहाँ काउंट होगा। तो ऐसे हम देख रहे हैं जीरो टू टेन में फाइव स्टूडेंट्स हैं और टेन टू ट्वेंटी में इसमें नाइनटीन स्टूडेंट है। तो देखा दो बारंबारता बहुभुज की सहायता से एक ही आलेख पर, यानी एक ही ग्राफ पेपर पर दोनों सेक्शनों के विद्यार्थियों के प्राप्तांक निरूपित कीजिए। तो हमें एक ही ग्राफ पर दोनों का बताना है। फिर दोनों बहुभुजों का अध्ययन करके दोनों सेक्शनों के निष्पादनों की तुलना कीजिए। तो इसमें बताना पड़ेगा कौन सेक्शन के मार्क्स अच्छे हैं। तो देखिए सबसे पहले वही सिस्टम, इधर आपके अंक हैं तो अंक लिख दें, और इधर आपकी बारंबारताएं हैं। देखिए अंकों में जो अंतराल है वो दस दस का है, जीरो से दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, तो पचास तक हमें जाना है, तो बराबर अंतर ले लें, दस, बीस, तीस, चालीस और ये पचास। अगर आप साठ तक भी मार्क कर दें तो यूज करें केवल पचास तक, फिफ्टी तक। बारंबारता दोनों में देखेंगे मिनिमम कितनी है वन और मैक्सिमम कितनी है नाइनटीन। तो देखो इसमें हम दो दो का अंतर भी दे सकते हैं। अगर हम देखते हैं, क्योंकि दो का आधा एक बन जाता है और दो और चार के बीच में तीन आ जाता है, इसी प्रकार चौदह और सोलह के बीच में पंद्रह आ जाता है। तो अगर हम दो दो का अंतर लें, देखिए two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty two. तो अगर हम इस सेक्शन ए की बात करें तो जीरो टू टेन में थ्री है, तो इन दोनों के फिगर हम अलग अलग कलर से कर लेंगे। हम फर्स्ट सेक्शन की बात कर रहे हैं, सेक्शन ए इस कलर का रख रहे हैं और सेक्शन बी ये दोनों कलर डिफरेंस कर दिए इसलिए। अब देखिए सेक्शन ए की बात कर रहे हैं केवल पहले। सेक्शन ए में अब हमने जो कलर लिया है, इस कलर को लेने के बाद हम देखते हैं सेक्शन ए की जो वैल्यू है जीरो टू टेन पर थ्री है, तो जीरो टू टेन इसमें थ्री पे मार्क करेंगे। देखो जीरो टू टेन का हाफ फाइव पर और यहाँ हो गया थ्री, ये पॉइंट हमने मार्क कर लिया। टेन टू ट्वेंटी पर नाइन, टेन टू ट्वेंटी पर नाइन, ये आपका एट और टेन के बीच में आ गया। ट्वेंटी टू थर्टी पर सेवनटीन, ट्वेंटी टू थर्टी पर सेवनटीन, ये आपके एटीन और सिक्सटीन के बीच में आ गया। थर्टी टू फोर्टी पर ट्वेल्व, थर्टी और फोर्टी के बीच में ट्वेल्व पर आ जाइए। और फोर्टी टू फिफ्टी पर नाइन, फोर्टी टू फिफ्टी ये आपका नाइन आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं आपका नाइन जो दो बार है तो दोनों इक्वल उसमें आ जाएंगे कंडीशन में। तो पहले आप इन पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे, A B C D E. अब आप ये कह रहे हैं कि भाई हमारे पास पांच पॉइंट थे, one two three four five, ये आपके पॉइंट हो गए A B C D E. अब इसका तरीका क्या होता है कि जब ये सेंटर में था तो फाइव ब्लॉक इधर और फाइव ब्लॉक इधर, तो लास्ट में फिफ्टी तक ज्वाइन कर दें इसको, ओ को ए से, ए को बी से, बी को सी से, सी को डी से, डी को ई से और ई को लास्ट में फिफ्टी से, क्योंकि आपने देखा कि जो इंटरवल चला था वो जीरो टू फिफ्टी हो गया। तो zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, इस तरह के चलते हुए हमने जो फ्रीक्वेंसी ली है वो मिड वैल्यूज पे ली है। इनकी मिड वैल्यू जो बन गई थी ये आपकी five, fifteen, twenty five, thirty five और फोर्टी फाइव। तो जो मिड वैल्यूज थी ये, इसकी मिड वैल्यू भी यही बन गई same, five, fifteen, twenty five, thirty five और फोर्टी फाइव। तो इस मिड वैल्यूज पर जो सेक्शन बी है इसकी वैल्यू हम कर देंगे, तो सेक्शन बी को हम ब्लैक कलर से दिखा देंगे फिर। तो सेक्शन बी को रिप्रेजेंट करना है ब्लैक कलर से, तो इसमें फर्स्ट हम देखना है जीरो टू टेन में कितनी वैल्यू है, फाइव की। तो जीरो टू टेन, तो बच्चों ध्यान रखना जीरो टू टेन का मतलब इसका मिड वैल्यू और उसकी वैल्यू है फाइव, तो फाइव कहाँ आएगा आपका, फोर और सिक्स के बीच में आ जाएगा, इसी टॉप टॉप के ऊपर जो आपका डॉट लगा हुआ था इसी डॉट के ऊपर ये आपका फाइव के सामने से आ गया इस तरीके से। और फिर आपका नाइनटीन है, टेन टू ट्वेंटी पर नाइनटीन, तो इस डॉट के ऊपर चला नाइनटीन तक।
ये आपका 19 हो गया। फिर आपका 15, इस पर 15 चलें तो 15 इसका थोड़ा सा नीचे आ जाएगा, ये 15 हो गया, 14 और 16 के बीच में। फिर 10, 30 पर चले 10, तो ये आपका यहाँ आ गया 10, और ई पर आपका केवल 1, देखिए 1 बिल्कुल नीचे आ जाएगा, तो ये आपका 1 यहाँ आ गया। इस पर आप नाम रख लें पी, यहाँ ले लें क्यू आर एस टी। तो पी को क्यू से मिलाएं, अब क्यू को आर से, आर को एस से और एस को टी से और टी को इसमें 50 पर। तो आप ये देख रहे हैं कि अगर इनके मार्क बना दिए जाएं तो इस तरीके से ग्राफ बन जाता है आपका। ये क्यू पॉइंट था। अब ये क्या पूछता है इसमें कि दोनों सेक्शनों के तुलना करनी है। तो हम ये देख रहे हैं कि जो मैक्सिमम मार्क्स ला रहे हैं, देखिए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स 17, 12, ये स्टूडेंट ज़्यादा हैं और 9, तो इनके जो ग्राफ है ऊंचे हैं। तो जो सेक्शन ए है इसमें तो केवल एक बार हाई तक गया है 17 तक, और इसके बाद जो वैल्यूज हैं वो 12 इसकी ज़्यादा हैं, 9 भी इसकी ज़्यादा हैं। तो जो निष्पादन है वो इसका तुलनात्मक रूप से हम कह सकते हैं कि बी के बाद यानी दूसरे पॉइंट के बाद सी, डी और ई सेक्शन बी के लिए अच्छे हैं। तो ऐसे छात्र जो सेक्शन बी के हैं वो केवल कितने हैं 26, इसके कितने हो गए 12, 9, 21, 17, 38। तो सेक्शन ए अंकों की दृष्टि से, कौन से अंकों की दृष्टि से, जो मैक्सिमम अंक है, जैसे 20 से 50 तक के बीच की बात करते हैं हम, तो सेक्शन ए मैक्सिमम यानी अधिकतम अंकों की दृष्टि से अच्छा है। अच्छे अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या सेक्शन ए में ज़्यादा है और सेक्शन बी में कम है। ये बच्चों जिस तरह के ग्राफ आपके कोर्स में थे ये हमने बता दिए, आपकी समझ में आगे होंगे, तो ये आप प्रैक्टिस कर सकते हैं ग्राफ की। हैप्पी लर्निंग, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।